इस पर्टिकुलर वीडियो में बात करेंगे about Deposit Insurance and Credit Guarantee Corporation Amendment Bill 2021, जो कि रिसेंटली पार्लियामेंट में पास किया गया है। क्या है इस बिल के प्रोविजंस और क्यों ये हमारी इकोनॉमी के लिए और इंडियन बैंकिंग सिस्टम के लिए इंपॉर्टेंट है। इंडियन कंज्यूमर का, आपके और हमारे जैसे आम डिपॉजिटर का इस बिल में क्या फायदा होने वाला है, सारी बातें डिटेल में इस पर्टिकुलर वीडियो में करने वाला हूं। Presented by me Mudit Gupta. Unacademy में सब्सक्राइब करने के लिए you have to use the referral code Mudit Gupta ten percent discount के लिए। नीचे Telegram चैनल का लिंक दिया है, उसे जरूर ज्वाइन करिए। यहाँ पे सारे के सारे फ्री करंट अफेयर क्लासेस के वीडियोस के लिंक आपको मिलते रहेंगे। इसी के साथ Unacademy पे 11 अगस्त से नए बैचेस शुरू हो रहे हैं इंग्लिश, हिंदी और बाइलिंगुअल भाषा में। साथ के साथ हमने एक नया फीचर भी इंट्रोड्यूस करा है, दैट इज तमिल लैंग्वेज के बैचेस। तो ये सारे के सारे बैचेस आपको Unacademy में मिलेंगे बाय टॉप एजुकेटर्स। हर संडे सुबह 11 बजे हमारा कॉम्बैट होता है, that is the gamified version of Unacademy, जहां पे एक घंटे के अंदर आपको 56 क्वेश्चंस करने होते हैं और अगर आपकी रैंक अच्छी आएगी तो आपको स्कॉलरशिप भी मिलेगा। इसी के साथ फ्रीडम ऑफर चल रहा है Unacademy का, जिसमें अगर आप कॉम्बो सब्सक्रिप्शन लेते हो जीएस और OPTIONAL का तो आपको इसमें डिस्काउंट मिलेगा, लेकिन ये 1 ईयर और 2 इयर्स पे वैलिड है। इसी के साथ OPTIONAL कार्निवल होने वाला है हमारा Unacademy में 11 अगस्त को और 18 अगस्त को, जहां पे OPTIONAL के बारे में आपको पूरी की पूरी गाइडेंस प्रोवाइड करी जाएगी। Unacademy के नोट्स हिंदी और इंग्लिश में तो अवेलेबल हैं ही। साथ के साथ CSE एश्योर ऑफर चल रहा है कि अगर आप 2 साल या उससे ज्यादा का Unacademy सब्सक्रिप्शन लेते हो और इनकेस आपका एग्जाम क्लियर नहीं होता तो Unacademy की तरफ से आपको एक साल का कॉम्प्लीमेंट्री सब्सक्रिप्शन मिलेगा। एनसीईआरटी के बैचेस भी शुरू होने वाले हैं, तो Unacademy में सब्सक्राइब करिए using the referral code Mudit Gupta. Let's crack it. तो ये जो Deposit Insurance and Credit Guarantee Corporation Amendment Bill 2021 है, एक्चुअल में ये अमेंड करता है 1961 के एक्ट को। 1961 में एक एक्ट पास हुआ था, Deposit Insurance and Credit Guarantee Corporation Act. इस कानून के अंदर यह कॉर्पोरेशन बनाया गया था। इस कॉर्पोरेशन का नाम क्या था? Deposit Insurance and Credit Guarantee Corporation. यह कॉर्पोरेशन बनाया गया था, मतलब कि ये जो कॉर्पोरेशन है ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है। प्रीलिम्स का सीधा सवाल निकलेगा कि ये स्टैट्यूटरी बॉडी है, कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, एग्जीक्यूटिव बॉडी है। आपको ध्यान रखना है कि ये एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी नहीं है, ये एक एग्जीक्यूटिव बॉडी नहीं है, ये सिर्फ एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, क्योंकि एक्ट ऑफ 1961 से इसको बनाया गया है। इसके दो मेजर पर्पस होते हैं। एक, insurance of deposit. Insurance of deposit का क्या मतलब है, डिटेल में तो मैं समझाऊंगा ही, लेकिन ब्रॉड ओवरव्यू अगर आप समझो, मान लीजिए आपका एक्स वाई जेड किसी बैंक में खाता है, आपका बैंक में खाता है, आपने बैंक में 100 रुपए जमा करवाए, लेकिन ये बैंक रातों रात बंद हो गया, मर्ज हो गया, या फिर ये बैंक के पास पैसा नहीं है देने को, कोई फ्रॉड वगैरह हो गया, और आप अपने 100 रुपए इस बैंक से नहीं निकाल सकते अभी। सरकार ने आपके मतलब कि डिपॉजिटर की सुविधा के लिए एक बॉडी बना दी जिसका नाम है ये Deposit Insurance and Credit Guarantee Corporation.
ये सरकार ने एक बॉडी बना दी। सरकार ने बोला कि अगर आपके सौ रुपए बैंक नहीं दे पा रहा तो आपके सौ रुपए आपको ये बॉडी देगी। मतलब कि आपका जो डिपॉजिट है बैंक में ये इंश्योर्ड है और तभी इसका नाम है Deposit Insurance. अगर समझ के करोगे तो कुछ रटना नहीं पड़ेगा, सिर्फ यहां पे ध्यान से समझो। Deposit Insurance कि जो आपने पैसा डिपॉजिट करवाया है बैंक में उसकी इंश्योरेंस हो गई है एक तरीके से कि अगर बैंक डूबता भी है तो आपको आपका पैसा ये बॉडी वापस कर देगी। इसे बोलते हैं Deposit Insurance. और एक दूसरा पर्पस है इसका Credit Guarantee. Credit Guarantee का मतलब है कि अगर बैंक ने कोई लोन दिया है और बैंक को वो लोन टाइम पे वापस नहीं मिल रहा तो भी ये जो बॉडी है बैंक की सहायता करेगी उसे Credit Guarantee देके। कहने का मतलब है कि ये वाली जो पर्टिकुलर बॉडी है ये हमारे लिए इसलिए यूजफुल है कि कल को अगर बैंक बंद हो रहा था और हमारा पैसा डूबता है तो ये बॉडी हमारे को उधर का पैसा लौटाएगी। ठीक है, ये जो है सारे के सारे डिपॉजिट्स कवर करती है। मैंने क्या बोला, Insurance ऑफ डिपॉजिट्स। ये सारे के सारे डिपॉजिट कवर करती है, चाहे सेविंग डिपॉजिट हो, चाहे फिक्स्ड डिपॉजिट हो, चाहे करंट डिपॉजिट हो या फिर रेकरिंग डिपॉजिट हो। आपको पता है कि saving account, current account, fixed deposit, recurring account, RD जिसे बोलते हैं, अलग-अलग टाइप के अकाउंट जो है बैंक्स में खोले आते हैं। ये जो Deposit Insurance and Credit Guarantee Corporation है, ये commercial bank, cooperative banks, RRBs, regional rural bank वगैरह सब जगह काम करता है। ये हर बैंक के ऊपर इसके नियम लागू होते हैं। पहले ये बोले आता था कि अगर बैंक में आपका डिपॉजिट सिर्फ एक लाख रुपए तक का है, अगर आपका डिपॉजिट एक लाख रुपए तक का है तो ये बॉडी आपको पूरा पैसा वापस कर देगी, ये बॉडी आपको पूरा पैसा वापस कर देगी। पहले ऐसा बोला जाता था। बाद में सरकार ने इसकी लिमिट चेंज करके इसे पांच लाख कर दिया। मतलब कि आज की तारीख में अगर पांच लाख रुपए आपने बैंक में जमा करा रखे हैं तो ये जो कॉर्पोरेशन है ये आपको पांच लाख रुपए लौटा देगी इनकेस बैंक डूबता है, बंद होता है, कुछ भी होता है। लेकिन अगर मान लीजिए आपका दस लाख रुपया बैंक में जमा है तो भी ये बॉडी आपको सिर्फ पांच लाख ही देगी, दस लाख नहीं देगी। मतलब कि सरकार ने इस पर्टिकुलर कॉर्पोरेशन का जो लिमिट है Credit Insurance का, Deposit Insurance का, ये पर्टिकुलर जो बॉडी है इसका Deposit Insurance मैक्सिमम पांच लाख रुपए तक का है। मतलब कि अगर आपके बैंक में एक करोड़ रुपया है और कल को बैंक बंद हो गया तो भी ये बॉडी आपको सिर्फ पांच लाख रुपए ही देगी, पांच लाख रुपए से ज्यादा नहीं देगी। तो सरकार ने इस कानून के अंदर, ये जो पर्टिकुलर एक्ट है 1961 का, इसके अंदर Deposit Insurance and Credit Guarantee Corporation की जो इंश्योरेंस लिमिट है वो पांच लाख रुपए पे सेट कर रखी है। कहने का मतलब है आज की तारीख में बॉडी यूजफुल इसलिए कि अगर किसी मिडिल क्लास गरीब आदमी का पैसा बैंक में डिपॉजिट है, मान लीजिए किसी का दस हजार रुपया उधर डिपॉजिटेड है, वो बैंक रातों रात बंद हो गया। फॉर एग्जाम्पल हमने देखा कोऑपरेटिव बैंक्स के केस में Punjab and Maharashtra cooperative bank, जिसको पीएमसी बैंक भी बोले जाता है, Punjab and Maharashtra cooperative bank बंद हो गया रातों रात और वहां पे आरबीआई ने बोला कि आप इस बैंक से पैसा नहीं निकाल सकते।
जिन जिन लोगों का पैसा Punjab and Maharashtra cooperative bank में फंसा हुआ है, अब ये जो Deposit Insurance Corporation नाम की बॉडी है, ये उन सारे डिपॉजिटर्स को पैसा वापस करेगी। मतलब कि मान लीजिए अगर मेरा Punjab and Maharashtra cooperative bank में खाता होता और वो बैंक रातों रात बंद हो गई, तो वहां पे जो मेरा बैलेंस था वो मेरे को ये कॉर्पोरेशन वापस करेगा under the provisions of act of 1961, लेकिन सिर्फ और सिर्फ 5 लाख रुपए तक के। अगर मेरा वहां पे 10 लाख रुपया डिपॉजिट होता तो भी मेरे को ये बॉडी सिर्फ 5 लाख रुपए देती, 10 लाख रुपए नहीं देती, राइट। आगे चलते हैं। 2021 में अभी इस पार्लियामेंट सेशन में सरकार ने जो इसका अमेंडमेंट बिल लाया है, इसमें यह बोला गया है कि ये बॉडी टाइम बाउंड मैनर में, टाइम बाउंड मैनर में डिपॉजिटर का पैसा लौटाएगी। पहले क्या था, कोई टाइम लिमिट ज्यादा नहीं थी, आपको जब पैसा लौटाना है तब लौटाओ। मतलब कि जो कॉर्पोरेशन है ये जब चाहे तब पैसा लौटा सकती थी। सरकार ने बोला है गलत है। 2021 में जो अभी बिल पास हुआ है पार्लियामेंट में, उसमें नरेंद्र मोदी सरकार ने बोला कि यह बात गलत है, हमारे को गुड गवर्नेंस ध्यान में रखते हुए हर काम टाइम बाउंड मैनर में करना है, हर काम टाइम को ध्यान में रखते हुए करना है। तो इस बिल के अंदर अभी मैं बताऊंगा टाइमलाइंस क्या है सारी। सरकार ने बोला कि हम टाइम बाउंड मैनर में इसको करने के लिए ये बिल इंट्रोड्यूस कर रहे हैं। तो टाइमलाइन की बात अभी करने वाले हैं। अब यहां पे आपको एक चीज ध्यान रखनी है कि जो Deposit Insurance Corporation है, ये जो बॉडी है जो आपके डिपॉजिट्स को इंश्योर करती है, जो आपका ध्यान रखती है, ये जो पर्टिकुलर बॉडी है जो आपको पैसा देगी, मान लीजिए किसी का दस हजार रुपए पंजाब महाराष्ट्र कोऑपरेटिव बैंक में फंस गया और इस बॉडी ने उस व्यक्ति को दस हजार रुपए दे दिए, तो क्या सर ये फ्री में दिए हैं? नहीं, फ्री में नहीं दिए। बेसिकली साइकिल ऐसे चलेगी, आपको दस हजार रुपए दिए ये कॉर्पोरेशन ने, आपको दस हजार रुपए दिए कॉर्पोरेशन ने क्योंकि आपका बैंक बंद पड़ा है। अब ये कॉर्पोरेशन क्या करेगी, बैंक वाले को फोन करेगी फटाफट से कि देखो आपका एक कस्टमर है, मैंने उसको दस हजार रुपए दिए हैं, उसका खाता नंबर ऐसे ऐसे है। बैंक क्या करेगा, जब भी बैंक ठीक हो जाएगा, खुल जाएगा, सही हो जाएगा, तो बैंक आपके खाते के दस हजार रुपए निकाल के इस बॉडी को दे देगा कि ठीक है आपने दस हजार रुपए दे दिए, अब इस अकाउंट होल्डर के दस हजार रुपए जो मेरे पास पड़े थे वो मैं आपको दे देता हूं। मतलब कि ये जो इंश्योरेंस बॉडी है कॉर्पोरेशन, Deposit Insurance Corporation, ये आपको फ्री में पैसा नहीं दे रही, ये अल्टीमेटली इस पैसे को कहां से वसूलेगी, आपके खाते से वसूलेगी जो बैंक में है। मतलब कि अगर आपका दस हजार रुपए पंजाब और महाराष्ट्र कोऑपरेटिव बैंक में बंद पड़ा है तो अभी के लिए तो इस Deposit Insurance बॉडी ने आपको दस हजार रुपए दे दिए। जैसे ही बैंक खुलेगा जैसे ही बैंक खुलेगा, इस बैंक के खुलते ही आपके खाते में से दस हजार रुपए निकाल लिए जाएंगे और वो इस Deposit Insurance Corporation बॉडी को ट्रांसफर कर दिए जाएंगे। कहने का मतलब है ये आपको फ्री में पैसा नहीं मिल रहा है, ये आपके खाते से डिडक्ट होगा बाद में, और फिर जब आप अपने पासबुक में बैलेंस चेक करोगे तो आपको दस हजार रुपए कम दिखेंगे। ये कॉन्सेप्ट है Deposit Insurance Corporation का, राइट। नाउ सवाल उठता है कि ये जो कॉर्पोरेशन है, credit guarantee corporation, Deposit Insurance Corporation और Credit Guarantee Corporation की जो हम बात कर रहे हैं, ये फोर्स में कब आता है? बेसिकली आपको जो ये Deposit Insurance Corporation है ये पैसा कब देगा? ये तब देगा जब या तो कोई बैंक बिक चुका है, उसका लिक्विडेशन होने वाला है, या कोई बैंक बहुत ज्यादा एनपीएस नॉन परफॉर्मिंग एसेट के अंडर है और अभी उसकी मरम्मत चल रही है, रिकंस्ट्रक्शन चल रही है, आरबीआई उसको अभी ठीक कर रहा है तो बैंक बंद है, या फिर उसका किसी के साथ मर्जर एक्विजिशन होने वाला है कि कोई बड़ी बैंक ने, कोई बड़े बिजनेसमैन ने उस बैंक को खरीद लिया तो अभी टेम्परेरीली वो बैंक बंद है। इन सब केसेस में ये जो कानून है 2021 का, ये बोलता है कि इन सब केसेस में ये जो Deposit Insurance Corporation है ये फोर्स में आएगी। मतलब इन सब केसेस में Deposit Insurance Corporation को आपको पैसा देना पड़ेगा। सवाल उठता है कि सर कौन सी तारीख से मीटर शुरू होगा? मतलब कि ये जो कॉर्पोरेशन बनाई गई है, ये जो 1961 के कानून के अंडर कॉर्पोरेशन है, इसकी लाइबिलिटी कब से शुरू होगी? मतलब कब से आप इस बॉडी से पैसा मांग सकते हो? जिस दिन आरबीआई बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1949 के अंडर सर्कुलर निकाल देगा कि अब ये पंजाब महाराष्ट्र कोऑपरेटिव बैंक या कोई भी बैंक बंद हो चुका है, आरबीआई को पहले सर्कुलर निकालना पड़ेगा बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1949 के अंडर। जिस टाइम, जिस घंटे आरबीआई ने बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1949 के अंडर सर्कुलर निकाल दिया, उसी वक्त से Deposit Insurance Corporation की लाइबिलिटी शुरू हो जाएगी कि आप जब चाहे उस बॉडी से पैसा मांग सकते हो। मतलब कि सारे डॉट्स को कनेक्ट करते हैं, एक बैंक है वो बिकने वाला है, आरबीआई को दिख रहा है, आरबीआई ने फटाफट से बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1949 के अंडर सर्कुलर निकाल दिया कि ये बैंक बिकने वाला है, अब से बंद है। जैसे ही आरबीआई ने वो सर्कुलर निकाला, ऑटोमेटिकली आप अपना पैसा लेने बैंक नहीं जाओगे, Deposit Insurance Corporation जाओगे और कहोगे कि भैया मेरा 5 लाख रुपए तक का जो डिपॉजिट है वो पैसा आप मेरे को दे दो, बाद में जब बैंक खुलेगा तो मेरे ही खाते से आप वो पैसा निकाल लेना। यह है पूरा का पूरा Deposit Insurance Corporation का कॉन्सेप्ट। इसके अलावा ये जो कॉर्पोरेशन है ये आपको पैसा देने के लिए बाध्य नहीं है, लायबल नहीं है। कब? जब बैंक दोबारा से खुल चुका है और आरबीआई ने ये बोला कि अब ये बैंक सही है, आप अपने अपने खातों से पैसा निकाल सकते हो। जब बैंक की तबीयत ठीक हो जाएगी उस टाइम पे आप कॉर्पोरेशन जाओगे ही क्यों? तब तो आप बैंक जाओगे, अपना चेक भरोगे, पैसा निकाल लोगे। यही है कानून बोलता है कि अगर बैंक सही हो गया और खुल चुका है तो अब आप बैंक जाओ और वहीं से पैसा निकालो। सवाल उठता है सर कितने दिनों में ये जो Credit Guarantee और Deposit Insurance Guarantee Corporation है ये हमारे को कितने टाइम में पैसा देगी?
ये जो Deposit Insurance Corporation है आरबीआई के रूल्स के हिसाब से और बिल में लिखा हुआ है कि 90 दिनों के अंदर अंदर इसको आपको पैसा देना होगा। सर 90 दिन कब से काउंट होंगे? 90 दिन काउंट होंगे जब ये सर्कुलर पास हुआ। जब ये सर्कुलर पास हुआ और आपने डिमांड कर दी, उसके 90 दिन के अंदर अंदर जिस टाइम आपने एप्लीकेशन डाली उसके 90 दिन के अंदर अंदर आपको पैसा मिल जाएगा। 90 डेज इज द लिमिट, पहले कोई लिमिट नहीं थी। अब ये जो अमेंडमेंट बिल आया है 2021 का, इस अमेंडमेंट बिल में बोला गया है कि 90 दिनों के अंदर अंदर ये जो Deposit Insurance Corporation है इसको आपको पैसा देना ही पड़ेगा, चाहे कुछ भी हो जाए। तो नरेंद्र मोदी सरकार ने 90 डेज की यहां पे लिमिट लगा दी है। इसी के अलावा सवाल उठता है सर ये जो Deposit Insurance Corporation है क्या ये फ्री में काम करती है? नहीं। जो बैंक्स होते हैं, State Bank of India, ICICI Bank, Punjab and Maharashtra Cooperative Bank, UCO Bank, Punjab National Bank etcetera, ये जो बैंक्स होते हैं ये इस कॉर्पोरेशन को प्रीमियम भरते हैं। ऑब्वियस सी बात है, तो सर बेसिक कॉन्सेप्ट है कि अगर आपको Insurance चाहिए तो प्रीमियम तो भरना पड़ेगा, अगर आपको अपने आप को इंश्योर कराना है तो प्रीमियम तो भरना पड़ेगा। वही कॉन्सेप्ट यहाँ पे चलता है कि जो बैंक्स होते हैं, पंजाब नेशनल बैंक एटसेट्रा, ये हर साल इस कॉर्पोरेशन को, Deposit Insurance Corporation को कुछ प्रीमियम देते हैं। सर ये प्रीमियम क्या होता है, कौन सा प्रीमियम दिया जाता है? तो सवाल उठता है कि जो बैंक्स होते हैं इनको कितना प्रीमियम देना पड़ता है। ये जो प्रीमियम होता है ये कॉर्पोरेशन डिसाइड करती है, जो कॉर्पोरेशन होती है वो डिसाइड करती है कि हर साल आपको कितना प्रीमियम देना है। लेकिन ये जो एक्ट ऑफ 1961 है, जो 1961 का कानून है, उसमें एक लाइन लिखी है कि जो प्रीमियम है वो टोटल डिपॉजिट्स के, एक बैंक में जितने डिपॉजिट्स हैं, 1 करोड़ के, 10 करोड़ के, 100 करोड़ के, जितने के भी डिपॉजिट्स हैं, उसका 0.15% तक ही ये डिपॉजिट, अ, प्रीमियम ले सकते हैं। मतलब कि ये जो Deposit Insurance Corporation है, ये जो प्रीमियम है हर बैंक के लिए अलग कैलकुलेट करेगी और मैक्सिमम 0.15% हो सकता है of the total outstanding deposit. Total outstanding deposit का सिर्फ और सिर्फ 0.15% हो सकता है। कहने का मतलब है जितना भी प्रीमियम ये तय करेंगे उसका अप्रूवल इन्हें आरबीआई से लेना पड़ेगा। यह था 1961 का प्रोविजन। अब 2021 का जो नया बिल इंट्रोड्यूस हुआ पार्लियामेंट में और पास हो गया, वहां पे यह बोला गया कि ये जो लिमिट है 0.15% की, इसको आप इंक्रीज कर सकते हो। मतलब कि ये जो कॉर्पोरेशन है ये अगर बैंक से 0.15% ऑफ द टोटल डिपॉजिट से ज्यादा प्रीमियम लेना चाहती है तो ले सकती है, लेकिन पहले आरबीआई का अप्रूवल लेना पड़ेगा। मतलब कि ये जो Deposit Insurance Corporation है ये 0.15% से ज्यादा प्रीमियम ले सकती है बैंक से, लेकिन आरबीआई के अप्रूवल के बाद। तो अब कॉर्पोरेशन के थोड़े फायदे की बात करी गई है इस बिल में कि बैंक से आप पहले से थोड़ा ज्यादा प्रीमियम ले सकते हो, प्रोवाइडेड आपने आरबीआई से अप्रूवल ले लिया है। इसके अलावा सवाल उठता है कि मैंने आपको क्या बताया, आपको कॉर्पोरेशन ने पैसे दे दिए, जब बैंक बंद हुआ आपको कॉर्पोरेशन ने पैसे दे दिए। सवाल उठता है कि ये जो कॉर्पोरेशन है इसको पैसे कब मिलेंगे, बैंक खुलने के कितने दिन बाद, कितने टाइम बाद? ऐसे तो बैंक पता नहीं कब तक बंद रहेगा, क्या होगा। तो ये जो कॉर्पोरेशन है ये आपको दिए गए पैसे बैंक से कब और कैसे वसूलेगा? तो यहां पे बोला गया इस बिल में, 2021 के बिल में, कि जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स हैं कॉर्पोरेशन के, ये जो Deposit Insurance Corporation है इसके जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स हैं ये तय करेंगे, इनके पास डिस्क्रिशन है, ये तय करेंगे कि बैंक कितने टाइम में इनको पैसा लौटाएगा। अगर बैंक ने इनका पैसा देने में देरी करी तो ये बैंक के ऊपर इंटरेस्ट चार्ज कर सकते हैं of repo rate plus two percent. देखो कॉर्पोरेशन क्या बोलता है कि अगर बैंक टाइम पे पैसा दे देता है तो तो हम ज्यादा कोई इंटरेस्ट वगैरह चार्ज नहीं करेंगे। अल्टीमेटली वो सब तो खैर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ही डिसाइड करेंगे कि कोई इंटरेस्ट वगैरह लेना है या नहीं लेना, वो सारी की सारी कंडीशंस वगैरह जो है बोर्ड ऑफ डायरेक्टर डिसाइड करेंगे। अगर टाइम पे पैसा दे रहे हो तो इंटरेस्ट ज्यादा नहीं लेंगे, अगर डिले कर रहे हो, अगर टाइम पे पैसा नहीं लौटा रहे हो, बैंक बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने जो टाइमलाइन तय करी थी उसके बाद भी पैसा नहीं दे रहा, तो कॉर्पोरेशन जो है वो बैंक के ऊपर repo rate plus two percent की पेनल्टी लगा सकता है, इतना इंटरेस्ट लगा सकता है कि क्योंकि आपने हमारे डिसाइडेड टाइम पे हमारे को पैसा नहीं दिया, अब आपको repo rate plus two percent पे इतना ब्याज हमारे को देना पड़ेगा। ये कॉन्सेप्ट है एग्जैक्टली। तो पूरी चेन क्या बन गई, आपका दस हजार रुपए बैंक में डिपॉजिट था, बैंक बंद हो गया रातों रात, आप डरने की जरूरत नहीं है, Deposit Insurance Corporation के पास जाओगे। क्यों जाओगे? क्योंकि आपके बैंक ने उन्हें पीछे से प्रीमियम दे रखा था 0.15% तक का आरबीआई के अप्रूवल के बाद। आपको कॉर्पोरेशन ने पैसा दे दिया, अब कॉर्पोरेशन का बोर्ड ऑफ डायरेक्टर डिसाइड करेगा कि बैंक से उन्हें पैसा कब और कैसे वसूलना है। बैंक ने अगर उसी टाइम में पैसा दे दिया तो तो ठीक है, नहीं दिया तो बैंक के ऊपर रेपो रेट प्लस 2% का पेनल्टी लगाया जा सकता है बाय कॉर्पोरेशन। यह है पूरा का पूरा Deposit Insurance Corporation का कॉन्सेप्ट। आई होप आपको समझ आया होगा। Referral Code यूज करना Mudit Gupta 10% डिस्काउंट के लिए। नीचे Telegram चैनल का लिंक दिया, उसे ज्वाइन कर लो फटाफट। Unacademy में 11 अगस्त से बैचेस शुरू हो रहे हैं और कॉम्बो सब्सक्रिप्शन ऑफर चल रहा है, हर संडे सुबह 11 बजे कॉम्बैट होता है। Let's crack it.